Hey traders, welcome to Wise Stock Research and जो चैनल पर नए हैं, मेरा नाम है mukul Choudhary. So now let's start the daily analysis for tomorrow. Okay, अब ये सामने आपके निफ्टी का स्पॉट चार्ट है, बैंक निफ्टी का स्पॉट चार्ट है एंड ये डेली चार्ट्स हैं। अब आप यहाँ पर फ़र्क देख लीजिए डेली चार्ट्स पे क्या हो रहा है। ओके, अगर आप देखेंगे निफ्टी में जिस लेवल की कैंडल्स बन रही हैं, ठीक है, and doji, and bank Nifty में जिस लेवल की कैंडल्स बन रही हैं एंड डोजी, ठीक है, तो क्लियरली बैंक निफ्टी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो अगर यहाँ से रिकवरी हुई तो बैंक निफ्टी ज़्यादा स्विफ्ट होगी रिकवरी में कंपेयर टू निफ्टी, ठीक है। और अगर मार्केट यहाँ से गिरेगी तो निफ्टी में ज़्यादा अच्छा मूव आएगा कंपेयर टू बैंक निफ्टी, ये हमेशा ध्यान रखना। तो आपको पता रहना चाहिए कि कौन सा स्ट्रॉन्ग इंडेक्स है और कौन सा वीक है। स्ट्रॉन्ग में लॉन्ग करना है, वीक में शॉर्टिंग बनानी है, ठीक है, अगर शॉर्टिंग का मौका हमको जब भी मिलता है तो, ठीक है। तो ये एक चीज़ है। अब सबसे पहले हमको क्या चीज़ चेक करनी है, अगर मैं let's say Fibonacci लगाता हूँ इस लेवल से लेके इस लेवल तक, ठीक है। अब मैं इस, ये देखिए मैंने इस टॉप से लेके इस बॉटम तक एक फिबोनाची लगाया, मैं स्क्रीन बड़ी कर लेता हूँ, ओके। अब सबसे पहले आपको क्या समझना है, फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट लेवल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर हमने क्या बनाया है, यहाँ पर एक हमने डोजी बनाई है। Let's say अगर कल ऐसा एक मूव हो जाता है, ठीक है, मान लो एक रैली हो जाए, कुछ हो जाए, ठीक है, एक शॉर्ट कवरिंग रैली हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो ये तीन कैंडल क्या बनाएंगी, ये बनाएंगी एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न, ठीक है। ये एक पॉसिबिलिटी हमारे सामने जो मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या हो सकती है, let's say कल मार्केट यहाँ पर ऐसे ओपन हो, फिर एक थोड़ा सा वो बनाए डोजी टाइप, एंड then ये, अगर हम तीनों को मैं ऐड करूँ तो क्या बनेगा, ये कैंडल बनेगी, और यहाँ पर ये बन रही है एंड ये, तो भी इसको हम एक मॉर्निंग स्टार कैंडल ही बोलेंगे, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि इतनी सारी कैंडल्स को आपने ऐड कैसे कर लिया, रूल्स नहीं होते stock market में, आपको इम्प्रोवाइज़ और अडेप्ट करना है, ठीक है। तो ये एक तरीका है समझने का। अब समझते हैं दूसरा पड़ाव उस चीज़ का, वो क्या है, अगर मार्केट यहाँ तक जाती है एंड रिजेक्ट हो जाती है तो आपको क्या मिल रहा है, आपको एक सेल ऑन रैली की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, ठीक है। You need to understand market गिर चुकी है काफ़ी। अब यहाँ पर अगर आप शॉर्ट करोगे ना या यहाँ शॉर्ट करोगे तो रिस्क टू रिवॉर्ड आपके फेवर में नहीं है। Try and understand this. तो हम लोग क्या करेंगे, अगर एक रिकवरी आती है यहाँ तक एंड मार्केट टूटने लग जाती है या रिजेक्शन होता है वहाँ से, तो हम क्या करेंगे, तब हम शॉर्ट बनाएंगे, ठीक है, because market को एक हायर लेवल मिल गया है शॉर्ट करने के लिए। अगर सेंटिमेंट कंटिन्यू होते हैं टेपरिंग के, बॉन्ड यील्ड्स के, एंड then U S markets के, एंड आपका क्रिप्टो क्रैश के, ये सारे फैक्टर्स अगर प्ले इन करते हैं और मार्केट को यहाँ से गिराते हैं, ठीक है, तो sell on rally is more favourable than shorting here, ठीक है, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है।
मैं आपको मतलब समझाऊंगा इस चीज़ का। बैंक निफ्टी में जनरली जब मैं काम करता हूँ मेरा स्टॉप लॉस सौ डेढ़ सौ पॉइंट से ज़्यादा का नहीं होता, मैं कोशिश करता हूँ उससे कम का ही मेरा स्टॉप लॉस हो, ठीक है। अब आप एक चीज़ नोट करिए, डेली पे मार्केट बंद हुई है फाइव सेवेंटी फोर पे, और अगर आप ये वाला चार्ट देखेंगे इसका पंद्रह मिनट का, तो आपकी मार्केट बंद हुई है thirty seven thousand seven thirty eight पे। अभी ऐसा क्यों हुआ है? Because market average लेती है लास्ट हाफ एन आवर का, ठीक है ना, क्लोजिंग के टाइम पे, तो हाफ एन आवर का या फोर्टी फाइव मिनट्स ऐसे कुछ होता है, तो एवरेज होता है। तो एवरेज की वजह से ये बिल्कुल स्विफ्ट मूव था, एकदम से मूव आया था ये, ठीक है, अनएक्सपेक्टेड मूव था। यहाँ से जब मैंने यहाँ तक मार्केट देखी थी, आ, मेरी कुछ आ, कल उस दिन पोजीशंस नहीं थी इसके अंदर, ऑलराइट, मैं पूरे दिन खाली बैठा रहा, I was waiting for an opportunity, मुझे नहीं मिली निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों के अंदर, तो मैंने कुछ ऐसा कुछ खास ट्रेड नहीं किया उसमें। तो अब हुआ क्या, जब मैंने देखा कि इतनी बड़ी कैंडल आ गई है एंड यहाँ कंटिन्यूएशन हो रही है, मैंने इधर अपनी पोजीशंस बनाई है, बिल्कुल टॉप के पास ही पोजीशंस बनाई है, एंड क्लोज जो हुआ है ना वो प्रीवियस डे लो के ऊपर हुआ है, ऑलराइट। अब मैंने मैंने इन the money की पोजीशन बनाई है thirty seven hundred C E, ठीक है। अब मुझे ये देखना है कि क्या कल इसके ऊपर मुझे एक कंटिन्यूएशन मिलेगी। अगर मुझे कंटिन्यूएशन मिली तो उसका मतलब क्या है, सब कुछ मेरे फेवर में है, ठीक है, एंड यहाँ से एक शॉर्ट टर्म रिकवरी हो सकती है, ठीक है। एंड ये जो लेवल है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्ले, एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, because एक तो राउंड नंबर है thirty eight thousand, all right, and अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे दी तो ये जितने बंदे हैं ना जो यहाँ यहाँ शॉर्ट करके बैठे हैं फटाफट कवर करेंगे एंड एक रैली आएगी, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना इन लेवल्स पे ना कोई भी बंदे नहीं होते हैं, हाईएस्ट ट्रेड्स इधर होते हैं, ठीक है, या फिर हाईएस्ट ट्रेड्स इधर होते हैं जहाँ पर रिजेक्शन हुआ है। इन पे कभी भी वॉल्यूम्स नहीं होती हैं, मतलब एज इन यहाँ पर शॉर्टिंग्स नहीं हो रही हैं। ये लेवल्स जैसे ही ये लेवल अगर क्रॉस हुआ ना तो ये झट से क्रॉस हो जाएगा, यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस नहीं मिलेगा आपको। कभी आप कभी वॉल्यूम प्रोफाइल लगाएंगे तब आपको सम, समझ में आएगा कि इन जोन्स में ना ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आई है, ठीक है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा ट्रेड्स नहीं आई हैं, ट्रेड्स आते हैं जहाँ पर रिजेक्शंस होते हैं, जैसे कि ये इन लेवल पे हमेशा रेजिस्टेंस होगा, इन लेवल पे हमेशा रेजिस्टेंस होगा। तो जैसे ही market thirty eight two hundred cross करेगी ना, उसको थर्टी एट एट हंड्रेड पे पहुँचने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, ठीक है ना, ये लेवल फटाफट क्रॉस होंगे। अब अब हमको क्या समझना है, अब मेरे को समझना है कि इसके ऊपर कंटिन्यूशन मिले। अगर कल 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 ऐसा कुछ हो गया कि मार्केट यहाँ ओपन होती है, थोड़ा सा ऊपर गई और फिर नीचे जाने लग गई, तो उसका मतलब कि ये जो मूव था ये फॉल्स मूव था, ठीक है, ये मे बी कोई रिटेल लेके आया है, या फिर एक होता ना कि मार्केट में बेवकूफ़ बनाने के लिए मूव लाया गया एंड मार्केट एक गैप डाउन दे रही है एंड then फिर दोबारा से मार्केट नीचे।
फ्राइडे को यू एस मार्केट्स डाउन खुली हैं, ठीक है, एंड डाउन ही बंद हुई थी, more than I guess one percent down बंद हुई थी। तो ग्लोबल सेंटिमेंट नेगेटिव है, बट आपको एक चीज़ समझनी होगी कि जब मार्केट तीन चार दिन से नीचे गिर रही होती है ना, तो एक शॉर्ट कवरिंग मूव आता है, because लोगों को प्रॉफिट भी तो बुक करना है, तो एक शॉर्ट कवरिंग मूव आता है। यहाँ पर हमारे लिए थर्टी एट थाउजेंड एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा, अगर उसके ऊपर मार्केट क्लोज करती है तो सम सॉर्ट ऑफ पॉजिटिविटी आएगी मार्केट में, एंड then हम लोग एक एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि यहाँ से रिकवरी होगी। ओके, तो ये हमारा मूव है। तो इस लेवल सबसे पहले आप इसको ध्यान रखना थर्टी सेवन एट हंड्रेड के ऊपर। ओके, इसके नीचे थर्टी सेवन टू फिफ्टी के नीचे आपका एक बेरिश मोमेंटम फिर चालू होगा, बट ध्यान रखिएगा इसके नीचे अगर शॉर्ट करें तो अपनी क्वांटिटी कम रखिएगा, फुल क्वांटिटी में ट्रेड मत करना, because market यहाँ से यहाँ तक टूट चुकी है। ठीक है, इधर मार्केट थी थर्टी एट एट हंड्रेड तक और यहाँ पर मार्केट है आपकी thirty seven seven thirty eight, तो ऑलमोस्ट आपका you know हज़ार पॉइंट से ऊपर का आपका स्टॉप लॉस है, तो कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ का। ऑलराइट, तो आपको उस चीज़ का ध्यान रखना है। तो ये सिंपल लेवल है मार्केट को, मैं वैसे भी आपको पता है मैं बहुत सिंपल तरीके से मार्केट को ट्रेड करता हूँ, मैं ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करता हूँ। ठीक है, तो ये मेरे लेवल्स हैं जिनको मैं प्ले करने वाला हूँ। Fibonacci level thirty eight thousand है, alright, and yeah that's it. ये मेरे लेवल्स होने वाले हैं जहाँ पर मैं ट्रेड करूँगा। ओके, अब एक काम करते हैं, हम निफ्टी को देखते हैं। डेली चार्ट निफ्टी में आप देखिए क्या हो रहा है। एंड एक चीज़ और, बैंक निफ्टी के अंदर अगर हम वीकली चार्ट देखते हैं इसका, बैंक निफ्टी का, तो वीकली चार्ट में समझते हैं क्या हो रहा है। ये देखिए वीकली चार्ट, वीकली चार्ट में मार्केट प्रीवियस डे लो के नीचे मार्केट ने क्लोज किया है, ठीक है, प्रीवियस वीक लो के नीचे। और ये प्रीवियस वीक लो आपका कहाँ पर आता है, ये आपका आता है थर्टी सेवन नाइन हंड्रेड ले लो आप मोटा मोटी। तो जैसे ही थर्टी सेवन सॉरी एक सेकेंड, या थर्टी सेवन नाइन हंड्रेड, जैसे ही thirty seven nine hundred cross होता है, ठीक है, मतलब thirty seven thousand nine hundred और थर्टी एट थाउजेंड जैसे ही क्रॉस होता है, some sort of bullish momentum आएगा और जो सेलर्स इसके नीचे हैं ये सब के सब कवर करना चालू करेंगे। तो आप मेक श्योर that आप ये चीज़ ज़रूर देखें। ऑप्शन चेन में आप थर्टी एट थाउजेंड, ठीक है, थर्टी एट थाउजेंड की आप कॉल्स पे ध्यान दें कि कॉल्स पे क्या हो रहा है, और थर्टी सेवन नाइन हंड्रेड की कॉल्स और पुट दोनों पे ध्यान दें कि कहाँ पर अनवाइंडिंग हो रही है। ठीक है, आप अगर अनवाइंडिंग समझ गए तो आपको चीज़ समझ में आ जाएगी कि मार्केट में हो क्या रहा है। ठीक है, तो प्राइस पहले है, डेटा बाद में है, बट प्राइस और डेटा को साथ यूज़ करेंगे तो आपके पास एक एज डेवलप होना शुरू होगी। थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बट आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, सो निफ्टी फिफ्टी, अब आप निफ्टी फिफ्टी का अगर आप वीकली चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर एक प्रॉपर बेरिश एनगल्फिंग कैंडल बनी है। ऑलराइट, एंड यहाँ एक सपोर्ट एरिया है जहाँ पर मार्केट इस टाइम पे है। ठीक है, now let's come to a daily chart. Daily chart पे अगर मैं फिबोनाची लगाता हूँ from this level till the lows, ठीक है। तो फिफ्टी परसेंट कहाँ पर आता है, इसमें हम फिफ्टी परसेंट के ऊपर हैं, ठीक है ना, इसमें हम फिफ्टी परसेंट के ऊपर हैं, ठीक है। अगर मैं पूरा आपका ये एज पकड़ता हूँ, ऑलराइट। एंड कैंडल्स देखिए आप, बिग कैंडल, उससे थोड़ी छोटी कैंडल और उससे छोटी कैंडल और ये सबसे छोटी कैंडल, मतलब डाउन मूव में कैंडल्स के साइज़ छोटे होते जा रहे हैं। तो उसका मतलब क्या है कि स्ट्रेंथ डिक्रीज़ होती जा रही है। जो सेलर यहाँ पर आया है वो शायद यहाँ पर इंटरेस्ट नहीं ले रहा, तो वो इंटरेस्ट कहाँ लेगा, वो इंटरेस्ट लेगा आपका, मैं बताता हूँ, ये एक बहुत अच्छी टेक्निक है जो आप समझ सकते हैं। जब भी तीन चार बड़ी बड़ी कैंडल्स आती हैं, उन कैंडल्स का टॉप पकड़िए और उसका यहाँ का लो पकड़िए, ठीक है। और फिफ्टी परसेंट अगर इस लेवल से दोबारा सेलिंग आती है तो यहाँ पर ये पार्टी इंटरेस्टेड होगी, शॉर्ट करेगी, because उसको हायर लेवल चाहिए ना शॉर्ट करने के लिए। तो आप लगा के लेके चलो सत्रह नौ सौ पचास से अट्ठारह हज़ार आपका एक लेवल रहने वाला है जहाँ से एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है अगर यहाँ से हम फेल होना चालू हो गए तो, ठीक है। तो this can be one thing. यहाँ पर शॉर्टिंग मत करिएगा, I feel एक पुल बैक रैली आनी चाहिए, ठीक है। बट जब तक ये फिफ्टी परसेंट क्रॉस नहीं होगा, stay on the side lines, that is the best policy, ठीक है। और या फिर एक बुलिश मूव प्ले कर सकते हैं। शॉर्ट मत करना जब तक एक अच्छा पुल बैक ना आ जाए, एक पुल बैक आए और वहाँ से फेलियर हो तब आप उसको शॉर्ट करना। और अगर अट्ठारह हज़ार क्रॉस हो जाता है, ठीक है ना, let's say ऐसे हो जाता है, मार्केट जाती है ऊपर, फिर थोड़ा नीचे आती है, फिर ऊपर जाना लग जाती है, तो उसका मतलब अभी अट्ठारह हज़ार सपोर्ट बन चुका है, ठीक है ना। अब मार्केट इसको रिस्पेक्ट करेगी एंड मार्केट then इसको तोड़ेगी, ठीक है ना। और जैसे ही मार्केट ने अट्ठारह तीन सौ पचास को तोड़ा, then हम we are ready for new highs, alright. तो ये चीज़ होने वाली है, ओके। बट ये तो थोड़ा सा लंबा गेम हो गया। आप समझते हैं कि कल कैसे हम प्ले करेंगे सारी चीज़ों को, ठीक है। नाउ ये हो गया, इसके नीचे मूव आना था, ओके। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था एक छोटी कैंडल आएगी एंड then मैं शॉर्ट करूंगा, बट ऐसा नहीं हुआ। मैंने सोचा मैं इधर शॉर्ट करूंगा, बट then uh, मुझे कन्विक्शन नहीं आ रहा था, तो मैंने नहीं किया इधर कुछ भी, ठीक है। एंड then दोबारा रिकवरी हुई। जिस बंदे ने भी यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया होगा उसका यहाँ पर कट गया। इधर री एंट्री की जा सकती थी, but I was not active at this point of time. इधर मैंने मार्केट देखी थी तो मुझे लग रहा था तो मार्केट नीचे जाएगी, पुल बैक आएगा मंडे को तो हम तब ट्रेड करेंगे, but this is what I was not expecting, ठीक है। ये एक अच्छी खासी रैली आई है और जो लोग यहाँ पर थे ना, इन लोगों ने पक्का यहाँ पर कवर अप किया है, ठीक है। तो जैसे ही कवर अप हुआ, आ, ये लोग बायर्स बन गए, मार्केट ऊपर चले गई। अब मेरे को ये चीज़ चेक करनी है कि इस लेवल के ऊपर, इस लेवल के ऊपर हमें क्या कुछ कंटिन्यूएशन मिलती है या नहीं, ठीक है। ये हमें ऑब्जर्व करना है कल। Market is all about observing, ठीक है। आपको अपने लेवल्स जानने हैं कि आपको बाइंग सेलिंग कहाँ पर करनी है। मैंने आपको बताया मैं बैंक निफ्टी में बाइंग करके गया हूँ, ठीक है। निफ्टी में मैंने कुछ बाइंग नहीं की है because Nifty जो है वो प्रीवियस डे लो के पास ही क्लोज हुई है एंड बैंक निफ्टी जो है वो प्रीवियस डे लो के ऊपर क्लोज हुई है। ये एवरेज्ड है, ठीक है, बट मैं जो उस टाइम पे मैंने प्राइस देखी थी मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ओके, तो अब I want to सी कि इस लेवल के ऊपर ये सत्रह छः सौ पचास से लेके सत्रह सात सौ के अंदर क्या होता है। अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन करती है एंड पहले पंद्रह मिनट में एक ग्रीन कैंडल बनाती है तो I will be interested कि मैं थोड़ा ऊपर तक प्ले करूं, एटलीस्ट सत्रह। ये मैं आपको बताता हूँ, एक सेकेंड गाइस, अगर मैं यहाँ से फिबोनाची लेता हूँ इधर से लेके इस लेवल तक, ठीक है, इतना ही ले लेते हैं हम, ज़्यादा नहीं। तो ये जो लेवल है ये मेरे को बताएगा कि मार्केट अब यहाँ से क्या करेगी, या तो पुल बैक देगी मार्केट एंड then इस तरह करेगी, ठीक है ना, यहाँ से बेसिकली एक शॉर्टिंग रैली हमको मिल जाएगी, या फिर मार्केट ऊपर जाएगी, नीचे आएगी एंड then ऊपर जाना चालू हो जाएगी। तो मतलब ये लेवल फिर हमारा सपोर्ट का काम करेगा। तो सत्रह हज़ार नौ सौ पचास से लेके अट्ठारह हज़ार, this is our level to watch, ठीक है। इसके ही आपको कॉल्स एंड पुट पे ध्यान देना है कि राइटिंग कितनी हो रही है, कौन कवर कर रहा है, कौन हट रहा है, तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें आपको देखनी है, बट वो सेकेंडरी है। प्राइमरी क्या है, प्राइस। प्राइस पे ध्यान देना, उसको बस देखते रहना कि वहाँ हो क्या रहा है, that's it, ठीक है। तो this is one way that you can trade. And इसके लोज के नीचे पाँच सौ के नीचे हम शॉर्ट्स बनाएंगे, बट क्वांटिटी हम कम रखेंगे, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। uh, तो कुछ मैंने ऑप्शंस uh, मैंने नहीं कुछ सेलेक्ट किए हैं सच, because मेरा मेन जो इंटरेस्ट है वो इस टाइम पे इंडेक्स के अंदर ही है। ओके, तो my main focus is index only, so no stocks as of now. But कुछ स्टॉक्स मैं uh, उसके लिए देख रहा हूँ, uh, आपका एक सेकेंड, ये जो भी स्टॉक्स ना इस टाइम पे, जैसे वैसे तो उसमें अपर सर्किट लगा हुआ है, बट अगर हमको एक अपॉर्चुनिटी मिलती है इस लेवल पे, इधर कहीं अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है तो I would want to see कि यहाँ पर ये स्टॉक कैसे रिएक्ट करता है, ठीक है। क्योंकि जब भी गिरावट वाली मार्केट में कोई स्टॉक्स ऐसे ऊपर जा रहे हो ना, तो आप ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि इन स्टॉक्स में ना आप अपॉर्चुनिटी बना सकते हो। अगर हम ये चीज़ नोट करें, पुल बैक हुआ है एंड एक अच्छी खासी कैंडल बनी है, तो कल एक्सपेक्टेड है कि गैप अप देगा, बट अगर एक करेक्शन होता है और इसके फिफ्टी परसेंट के अंदर इस रेंज में अगर हमको कोई एंट्री मिलती है तो आप ज़रूर देखिएगा स्टॉक को, ठीक है। This is a good stock, charts बहुत अच्छे बन रहे हैं, ठीक है, एंड uh, मुझे लगता है कि ये हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी और ऊपर की तरह दे सकता है, तो आप बस ध्यान रखिएगा इस पर। जो मैं देख रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी तो मैं इंस्टाग्राम पे पोस्ट करूँगा ये कुछ चार्ट्स जो मैंने देख रहे हैं देखे हुए हैं। सो I hope आपको एनालिसिस पसंद आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एंड uh, एक और बार मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इस हफ्ते, ठीक है, हमारी फर्स्ट वीडियो आने वाली है जो प्राइस एक्शन सीरीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, तो वो प्रॉबेबली या तो ट्यूसडे आएगी या फिर वो थर्सडे आएगी। ओके, इंटीमेशन आपको community section of YouTube and आपका इंस्टाग्राम, दोनों पे मिल जाएगी। So make sure that you subscribe to the channel and अगर वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करिएगा एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कोई डाउट्स हों, कोई क्वेश्चंस हों, क्योंकि कम्युनिकेशन जब रहती है तब trading बहुत आसान हो जाती है। So make sure that you do that. So I will see you in the next video. Thank you.